जानकारी लेते हैं कि महिलाओं की क्या परेशानी है। कुछ आंगनबाड़ी वर्कर हैं और कुछ यहाँ पर अलग अलग डिपार्टमेंट से अलग अलग विभाग से यहाँ आई हैं और रामलीला मैदान के अंदर अपनी मांगों को लेके ऐसी एक महिला और भी हमारे बीच में आई है, इनसे हम जानकारी लेते हैं। मैडम, आपका नाम?
रंजना खैरे।
रंजना खेरी जी।
हाँ,
खेरी जी, आप यहाँ क्यों आए हैं, क्या कारण है आपका यहाँ आने का?
यहाँ पे अभी जो रिजर्वेशन इन promotion में जो अभी रिसेंटली रिजल्ट आया था,
थोड़ा तेज बोलें आप। हाँ,
उसके लिए सब लोग यहाँ पे इकट्ठा हो गए हैं अपोज करने के लिए। हमारी मांगे जो है rijarvesan इन promotion है वो मतलब उसको अपोज करने के लिए यहाँ पे सब लोग, सब डिपार्टमेंट के लोग।
मतलब आप जो जहाँ सर्विस कर रही हैं वहाँ आपका promotion रोक दिया गया है या जो मतलब promotion के लिए आप यहाँ मांग कर रही हैं, तो आप किस विभाग में सर्विस करते हैं?
मैं महाराष्ट्र ट्रांसमिशन कंपनी लिमिटेड में हूँ और वहाँ पे एज ए एडिशनल ई करके कार्यरत हूँ।
जी।
और जो अभी rijarvesan है मतलब बंद किया गया है, जो भी कैटेगरी में अभी तक 2004 से जो rijarvesan हो चुके हैं कैटेगरी में, उनको अब शायद रिवर्ट करेंगे।
क्या कारण है इनका जो मतलब ये promotion में इन्होंने rijarvesan ख़त्म कर दिया, तो क्या कुछ तो कारण होगा ना?
वो तो हमें अभी कुछ पता नहीं है। जो पहले से ये केस चालू थी, जो नागराजन थे, हाँ, तो उनका केस का अभी वो रिज़ल्ट आया है और उसके कारण अभी सब कर्मचारियों पे इसका इफ़ेक्ट गिरने वाला है, रिवर्ट हो जाएंगे।
नागराज जी, अच्छा।
और
मैडम का कहना है कि जो नौकरियों में rijarvesan ख़त्म कर दिया गया, जो बाबा साहब का जो संविधान था, जो महिला को अधिकार दिए थे, तो आपका क्या कहना है? आप अपना नाम बताएं।
मेरा नाम निशिगंधा बनकर है और मैं Maharashtra electricity transmission company limited Mumbai से हूँ।
जी, कहाँ से हैं आप? जी।
हम इसी दौरान यहाँ पे आए हैं कि rijarvesan एंड promotion ये रोक दिया गया है और उसके अगेंस्ट उठाव करने के लिए हम सब लोग यहाँ पे मौजूद हुए हैं। बाबा साहेब ने हमें जो संविधान के द्वारा 16/4 के तहत जो आरक्षण दिया है, तो वो हमारा एक संविधान का एक अधिकार है और वही हम पाना चाहते हैं कि rijarvesan एंड promotion हमें रोकना नहीं चाहिए। ये हमारा संविधान का अधिकार है, वो हमें मिलना चाहिए और इसीलिए हम सब लोग यहाँ पे बड़ी संख्या से मौजूद हुए हैं। Maharashtra state electricity transmission company limited.
लेकिन वो जो अब वर्तमान में जो हमारे प्रधानमंत्री जी हैं वो कहते हैं महिलाओं के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद आप लोग यहाँ धरना प्रदर्शन कर रहे हैं।
नहीं तो मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत कुछ कर रहे हैं, पर ये सब दिखावा है, ऐसा कुछ लग नहीं रहा है कि कर रहे हैं, पर वो हमें इम्प्लीमेंट भी होना चाहिए ना।
अब हिंदू कोड बिल भी जो संविधान में लाया था वो तो बहुत दिनों के बाद इम्प्लीमेंट हुआ था, है ना। तो ऐसा होना चाहिए, कुछ महिला के लिए भी होना चाहिए।
हिंदू कोड बिल की आपने बात करी, संविधान की बात करी, तो हिंदू कोड बिल में ऐसा क्या लिखा है महिलाओं के लिए?
हाँ, हिंदू कोड बिल में ऐसा लेकर महिला को जो सम्मान प्रस्तावित हुआ था पहले 1956 के पहले जो महिला थी उनको राजकीय, सामाजिक और आर्थिक कुछ भी अधिकार नहीं था। तो ये सब अधिकार मिलने के लिए और in every manner ladies can be treated as in symmetrical, and that's why Baba Saheb implemented this similarity, that is equality in every aspects in for the ladies also, and that's why Hindu Code Bill is Hindu Code Bill in the constitution to get the सामाजिक, आर्थिक और in every aspect right.
तो मैडम, अगर आपकी बातों को नहीं माना जाता तो बाबा साहब ने जो आपको सम्मान दिया हिंदू कोड बिल के द्वारा, तो आगे आपकी क्या भूमिका रहेगी?
आंदोलन करेंगे और आंदोलन और जारी रहेगा, और जब तक हमें हमारा अधिकार नहीं मिलता तब तक हम आंदोलन करते ही रहेंगे।
अभी मैडम ने बोला है कि अगर हमें अधिकार नहीं मिलता है तो हम अधिकार ऐसे आंदोलन करते रहेंगे। देश को आज़ाद हुए आज 70 साल हो गई और 70 साल के बावजूद भी यहाँ अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और बैकवर्ड सुरक्षित नहीं है। मैडम, आप अपना नाम बताएं।
मैं जया चोपकर हिंगोली से आई हूँ, महाराष्ट्र से।
महाराष्ट्र से।
हाँ, और आज जो देशव्यापी रैली और संप का जो हमने ये लिया है कर्मचारियों ने, तो बात ऐसी है कि जो अपन बाबा साहब डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर ने जो कर्मचारियों के लिए जो संविधान बना, संविधान में जो तहत किए थे, तो उस वजह से अभी जो मिलने को होना वो वैसा मिल नहीं रहा है। जैसे अभी आरक्षण है, अधिनियम है, हम जैसे MSCB में पारेषण के कर्मचारी यहाँ पे आए हैं और आंगनबाड़ी सेविका आए हैं, सबके अलग अलग मांगे हैं। और अभी तक हमको जैसे कि पेंशन योजना लागू नहीं की है। पेंशन योजना ये एक दो डिपार्टमेंट ऐसे है कि उसमें पेंशन योजना लागू नहीं की है। अधिनियम जो है विद्युत अधिनियम के तहत जो परमानेंट ठेकेदारी में जो कर्मचारियों को लिया जाता है, उसकी वजह से promotion में प्रॉब्लम आ जाती है, क्योंकि promotion ऐसा है कि जो अधिकारी है उसको promotion मिलना ही चाहिए, आरक्षण में promotion होना ही चाहिए, वो हो नहीं रहा है। और उसकी वजह से हम ये देशव्यापी संघ में आए और अभी जो हमारी मांगे पूरी की नहीं तो इसके आगे भी हम ऐसे ही चालू रखेंगे। यह हमारा और हमारे जो लेडीज है उनके जो प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व नहीं हुए तो ये लड़ाई हमारी जारी रहेगी।
मतलब बाबा साहब के संविधान को आप आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे अगर आपकी मांगों को पूरा नहीं किया गया तो। धन्यवाद।